नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्य। किसानों का आंदोलन थमने का नाम ही नहीं ले रहा है। किसान कृषि बिल को रद्द करवाने की मांग को लेकर अड़े हुए हैं। उधर सरकार कृषि बिल को रद्द नहीं कर रही है। आलम यह है कि सरकार और किसानों की कई बार वार्ता हो चुकी है, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकल रहा। किसानों ने तो यहां तक कह दिया कि अभी तो हमने सिर्फ तंबू गाड़े हैं, कानून वापस नहीं हुए तो हाईवे पर पक्के मकान भी बना लेंगे। आपको बता दें कि दिल्ली के सिंघू बॉर्डर और टीकरी बॉर्डर पर किसान आंदोलनरत हैं। इसके साथ देश भर में कृषि कानूनों का विरोध जारी है। तीनों नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसान 26 नवंबर से दिल्ली की सीमाओं पर प्रदर्शन कर रहे हैं। आपको यहां बता दें कि धीरे-धीरे अब टीकरी बॉर्डर पर भी किसानों की संख्या लगभग उतनी ही हो चुकी है जितनी कि सिंघू बॉर्डर पर है। यहां से अखबार निकल रहा है, लाइब्रेरी खुल गई है, थिएटर चलाया जाने लगा है, किसान मॉल बन चुका है। दिल्ली-रोहतक रोड पूरी तरह से किसानों के कब्जे में है और हर दिन के साथ उनकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। इस सड़क पर जगह-जगह खड़े मेट्रो के पिलर अब आंदोलन कर रहे किसानों का अस्थायी पता बन चुके हैं। आपको यहाँ यह भी बता दें कि दिल्ली में चल रहे किसान आंदोलन का शुरुआती दौर में सबसे बड़ा केंद्र दिल्ली के उत्तरी छोर पर बसा सिंघू बॉर्डर ही था। उस वक्त टीकरी बॉर्डर के मुकाबले सिंघू बॉर्डर कई गुना ज्यादा किसान जमा हो चुके थे। धीरे-धीरे अब टीकरी बॉर्डर पर भी किसानों की संख्या लगभग उतनी ही हो चुकी है जितनी कि सिंघू बॉर्डर पर है। टीकरी बॉर्डर पर आंदोलन के धीरे-धीरे बढ़ने का एक कारण ये भी है कि यहाँ हरियाणा से आए उन किसानों की संख्या ज्यादा है जो आंदोलन में एक साथ न आकर अलग-अलग समय पर शामिल हुए हैं। हरियाणा के झज्जर, रोहतक, जींद, कैथल, फतेहाबाद, हिसार, सिरसा, भिवानी और चरखी दादरी जैसे जिलों में तमाम किसानों के लिए सिंघू की तुलना में टीकरी बॉर्डर ज्यादा नजदीक है, लिहाजा वे यहीं जमा हो रहे हैं। आपको बता दें कि कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के आंदोलन का आज 35वां दिन है। किसानों की आज दोपहर 2 बजे सरकार से बातचीत होगी। हालांकि किसान कानून वापसी और एमएसपी पर अलग कानून लाने की मांग पर अड़े हैं। किसानों और सरकार के बीच पहले हुई 6 दौर की बातचीत बेनतीजा रही थी। आखिरी मीटिंग 8 दिसंबर को हुई थी। उसके बाद बातचीत का दौर थम गया था और किसानों ने विरोध तेज कर दिया था। ऐसे में सरकार ने 3 बार चिट्ठियां लिखकर किसानों को मीटिंग के लिए मनाने की कोशिश की। आखिर किसान बैठक के लिए राजी हो गए, लेकिन कहा कि चर्चा उनके एजेंडे पर ही होनी चाहिए। संयुक्त किसान मोर्चा ने बातचीत के लिए राजी होने का ईमेल मंगलवार को सरकार को भेजा। इसके बाद गृह मंत्री अमित शाह, कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर, रेल मंत्री पीयूष गोयल और उद्योग राज्य मंत्री सोम प्रकाश ने मीटिंग कर स्ट्रेटजी बनाई। कृषि मंत्री ने शाह को बताया कि सरकार ने किसानों को क्या-क्या प्रपोजल भेजे हैं और किसानों का क्या एजेंडा है। 2 घंटे चली बैठक में चर्चा हुई कि दोनों पक्षों के एजेंडे में जो अंतर है उन्हें कैसे कम किया जाए।
आखिर में तय हुआ है कि सरकार पहले अपने पुराने प्रस्ताव पर मनाने समझाने की कोशिश करेगी। यहाँ आपको ये जानना चाहिए कि किसानों को कब कब सरकार के साथ बैठक हुई। 14 अक्टूबर मीटिंग में कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर की जगह कृषि सचिव आए। किसान संगठनों ने मीटिंग का बायकॉट कर दिया। वो कृषि मंत्री से ही बात करना चाहते थे। 13 नवंबर कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और रेल मंत्री पीयूष गोयल ने किसान संगठनों के साथ मीटिंग की। सात घंटे तक बातचीत चली, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला। एक दिसंबर तीन घंटे तक बात हुई, लेकिन किसान संगठन तीनों कानून रद्द करने की मांग पर ही अड़े रहे। तीन दिसंबर साढ़े सात घंटे तक बातचीत चली। सरकार ने वादा किया कि एमएसपी से कोई छेड़छाड़ नहीं होगी। किसानों का कहना था कि सरकार एमएसपी पर गारंटी देने के साथ तीनों कानूनों को भी रद्द करे। पांच दिसंबर सरकार एमएसपी पर लिखित गारंटी देने को तैयार हुई, लेकिन किसानों ने साफ कहा कि कानून रद्द करने पर सरकार हां या ना में जवाब दे। आठ दिसंबर भारत बंद के दिन ही गृह मंत्री अमित शाह ने बैठक की। अगले दिन सरकार ने 22 पेज का प्रस्ताव दिया, लेकिन किसान संगठनों ने इसे रिजेक्ट कर दिया। बताते चले कि किसान कृषि कानूनों के विरोध में आंदोलनरत हैं। तीनों नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसान 26 नवंबर से दिल्ली की सीमाओं पर प्रदर्शन कर रहे हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.